हेलो स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में देखेंगे एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका 2024-25 कक्षा 7 विषय हिंदी। आज की वीडियो में देखने वाले हैं path 21। path 21 में दिया है माँ कह एक कहानी। तो चलिए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन आता है आपका बहुविकल्पीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक पहले में है सूरज शब्द का तत्सम शब्द है, तो आपका राइट आंसर होगा बी नंबर सूर्य। इसके बाद दूसरे में है माँ किसे कहानी सुना रही है, तो आपको उत्तर में करना है सी नंबर राहुल को। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका प्रश्न क्रमांक तीन। तीन में है राजा का विलोम शब्द क्या है, तो आपका उत्तर हो जाएगा सी नंबर रंक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका चौथा। चौथा में उपवन में बड़े सवेरे कौन भ्रमण करता था, आपको उत्तर में करना है ए नंबर तात। इसके बाद नेक्स्ट है पांचवा। पांचवे में यदि आपको कोई घायल पक्षी मिले तो आप करेंगे, तो आपको उत्तर में करना है डी नंबर उपचार करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका खाली स्थान वाले प्रश्न। तो छठे में भरना है आपको कहानी, सात में भरना है आपको न्यायालय, आठवें में भरना है आपको सीमित और नौवें में भरना है आपको जल और दसवें में भरना है आपको धतूरा। तो आप इस तरह से खाली स्थान भर लीजिएगा। प्रश्न क्रमांक ग्यारह में है पाठ के अनुसार तात कहाँ भ्रमण करते थे, तो आपको उत्तर में करना है उपवन में। का प्रश्न क्रमांक बारह, बारह में दिया है वर्ण वर्ण के फूल खिले थे, झलमल कर हिम बिंदु झिले थे, पंक्ति में से योजक चिन्ह वाले शब्दों को लिखिए। तो आपको प्रश्न क्रमांक बारह के उत्तर में करना है वर्ण वर्ण, दूसरे में है हिम बिंदु, तो आपको इस तरह करना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका प्रश्न क्रमांक तेरह। तेरह में है कहानी में पुत्र अपनी माँ से किस बात की हठ कर रहा है। क्रमांक तेरह के उत्तर में करना है कहानी में पुत्र अपनी माँ से कहानी सुनने के लिए हठ कर रहा है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका प्रश्न क्रमांक चौदह। चौदह में ही इतने में आखेटक आया, पंक्ति में आखेटक शब्द का वाक्य में प्रयोग कीजिए। आपको उत्तर में करना है आखेटक शब्द का अर्थ शिकारी होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक पंद्रह में दिया है उपवन में हंस सह, हंस सहसा नीचे कैसे गिरा, आपको उत्तर में करना है उपवन में हंस पंखों के आघात होने के कारण नीचे गिरा। नेक्स्ट आता है आपका प्रश्न क्रमांक सोलह। प्रश्न क्रमांक सोलह में दिया है हुआ विवाद सदैव निर्दय में उभय आग्रही थे स्वयं विषय में, गई बात तब न्यायालय में, उपर्युक्त पंक्तियों का भावार्थ लिखिए। तो आपको उत्तर में करना है सोलह के सिद्धार्थ और निर्दय शिकारी के बीच विवाद बढ़ने लगा, दोनों ही अपने विषय पर अड़िग थे, इसीलिए यह विवाद न्यायालय पहुंचा।
नेक्स्ट है आपका प्रश्न क्रमांक सत्रह। सत्रह में दिया है यमक अलंकार की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। तो आपको उत्तर में करना है जिस काव्य में समान शब्द के अलग अलग अर्थों में आवृत्ति हो वहाँ यमक अलंकार होता है। उदाहरण है उदाहरण में लिखना है आपको, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, या खाए बौराए नर या पाए बौराए। तो आपको इस तरह करना है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका प्रश्न क्रमांक अठारह। अठारह में है, यदि आपका किसी बात पर झगड़ा हो जाता है तो आप उसे कैसे सुलझाते हैं? आपको उत्तर में करना है, यदि हमारा किसी बात पर झगड़ा हो जाता है तो हम उसे ज्ञान आधार, संयम और बुद्धि विवेक से सुलझाने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट आता है आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक उन्नीस के उत्तर में आपको करना है, पुत्र अपनी माँ यशोधरा से कहता है, माँ एक कहानी सुनाओ, राजा या रानी की कहानी सुनाओ। यशोधरा कहती है कि पुत्र तू हट करता है तो सुन। एक दिन सुबह बगीचे में तुम्हारे पिता घूम रहे थे, वहाँ फूलों की सुगंध चारों ओर फैल रही थी। इतना सुनकर बेटा कह उठता है कि हाँ माँ, मुझे यही कहानी सुनाओ। इसी प्रकार माँ अपने पुत्र को कहानी सुनाती है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका प्रश्न क्रमांक बीस। तो आपको प्रश्न क्रमांक बीस में दिया है, अहिंसा से हमारे जीवन में क्या क्या प्रभाव पड़ते हैं, अपने शब्दों में लिखिए। तो आपको उत्तर में करना है, अहिंसा से हमारे जीवन में निम्नलिखित प्रभाव पड़ते हैं। पहला है, अहिंसा से मानव जीवन में शांति प्राप्त होती है। दूसरा है, अहिंसा से बिगड़े काम आसानी से सुलझ जाते हैं। तीसरा में है, अहिंसा से चारों ओर चारों ओर विकास और खुशहाली आती है। चौथे में अहिंसा से किसी देश की तरक्की का रास्ता साफ होता है। पांचवें में है, अहिंसा सभी धर्मों में सर्वोपरि बताई गई है। छठवें में है, अहिंसा से जीव हत्या नहीं होती है। सातवां में है, अहिंसा से चारों तरफ भाव मुक्त वातावरण उत्तम होता है। इसके बाद आठवां पॉइंट है, अहिंसा को अपनाने से सभी जीव जंतुओं में सद्भावना आती है। तो आपको इस तरह करना है। तो यहाँ पे हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। ये था लास्ट क्वेश्चन। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।